Subscribe कीजिए M Take Channel को और नोटिफिकेशन की घंटी को दबा दीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और हाँ दोस्तों, एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि मैं इस चैनल पर बहुत ही बेहतरीन और महत्वपूर्ण वीडियो आपके लिए लेकर आते रहूँगा। क्या आप कोई व्यवसाय करते हैं? क्या आपका कोई अपना बिजनेस है? दोस्तों, ये वीडियो मैं ऐसे लोगों के लिए डाल रहा हूँ जो किसी न किसी व्यवसाय से इन्वॉल्व हैं। अगर आप कैश का बिजनेस करते हैं, टोटल खरीदी कैश का करते हैं, तो दोस्तों आपसे बेहतर किसी और का व्यवसाय हो ही नहीं सकता। लेकिन अगर आप मार्केट से क्रेडिट पर सामान खरीदते हैं, उधार में खरीदते हैं और आठ दिन, पंद्रह दिन या महीने दिन में आप पेमेंट करते हैं, तो ये वीडियो मैं खासकर आपके लिए डाल रहा हूँ। आज का मेरा वीडियो है आपको धोखे से बचाना। क्या होता है दोस्तों, जब हम अपने व्यवसाय के लिए ख़रीदारी किसी बड़े व्यापारी से करते हैं और उसका पेमेंट हम आठ दिन, पंद्रह दिन या महीने दिन में करते हैं, लेकिन कभी-कभी हमारी खुद की लापरवाही की वजह से हम अपने आप को एक बड़ी मुसीबत में फंसा सकते हैं। कैसे वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। मेरे साथ ऐसा हुआ था एक बार, मैं किसी बड़े व्यापारी से सामान ख़रीदारी करता हूँ, पहले भी करता था, अब भी करता हूँ। तो जब मैं उसका पेमेंट देने गया था, मेरे हिसाब से उनका सिर्फ दो कलम बाकी था और उनका कहना था कि आपका तीन कलम बाकी है। मैंने पूछा ये तीसरा कलम कब का है? उन्होंने बोला कि आज से तीन माह पूर्व का आपका एक कलम जमा नहीं हुआ है। दोस्तों मुझे झटका लगा क्योंकि वो कलम करीब करीब सात हज़ार रुपये के आसपास का था। मैं उन्हें बहुत समझाने की कोशिश किया कि मैं इस तरह से आपका पेमेंट दिया था और देने के बाद ही मैं आपसे सामान ख़रीदारी किया था, लेकिन उनके दिमाग में ये बात नहीं आ रहा था कि मैंने उन्हें पेमेंट दे दिया। ऐसा स्थिति में दोस्तों क्या करेंगे आप? आपके पास दो तीन रास्ते होते हैं। नंबर एक, या तो उस बड़े व्यापारी को आप बेईमान बोलेंगे, पैसा देने से मुकर जाएंगे। दूसरा, या फिर आप उससे अपना संबंध तोड़ लेंगे। तो आप कौन सा ऑप्शन चुनेंगे? आखिर यहाँ पे गलती किसका होता है? क्या एक व्यापारी का गलती होता है या फिर हम आप जैसे ग्राहकों की गलती होता है? मेरा ये कहना है दोस्तों, ये गलती, सबसे पहली गलती तो हम दुकानदारों का होता है कि जब हम उनका पिछला रकम जमा करते हैं तो थोड़ा सा लापरवाह हो जाते हैं कि हमने दे दिया और अपना फ़र्ज पूरा हो गया।
और सामने वाला बड़ा व्यापारी अपने अकाउंट में जमा किया या नहीं, इस बात पे कई बार हम गौर नहीं करते। यही हमारी सबसे बड़ी भूल होती है दोस्तों, क्योंकि हम और आप जितना व्यस्त होंगे, हमसे बड़ा व्यापारी होलसेलर दस गुना ज़्यादा व्यस्त होगा। तो ऐसे स्थिति में हमारा पहला फ़र्ज बनता है, जब हम अपना पेमेंट जमा करें तो वहाँ पर अपने नाम के खाते में जमा होते हुए ज़रूर देखें, उसके बाद ही वहाँ से हटें या काउंटर वहाँ से छोड़ें। और नंबर दो, अपने हिसाब की सही जानकारी के लिए एक छोटे डायरी का इस्तेमाल करें, जिसमें उस व्यापारी के हाथ से हमेशा लिखित मिलें कि आपने कब कौन सा सामान कितनी तारीख को ख़रीदा, किस अमाउंट का ख़रीदा या आपने कब पेमेंट जमा किया, ताकि ऐसा स्थिति आपके साथ ना आए। क्योंकि दोस्तों, दो दिन पहले क्या सब्ज़ी खाएँ हम वो तो याद नहीं रहता, तो दो महीने पहले का पेमेंट कैसे याद रहेगा, किसको याद रहेगा? अगर सीसीटीवी कैमरा भी होगा तो वो पंद्रह दिन से महीना दिन का ही रिकॉर्ड रखता है, तीन महीने का रिकॉर्ड नहीं रखता। तो आखिर ये साबित कैसे होगा? आप पूरी तरह स्वस्थ होंगे कि आपने पेमेंट दे दिया और आपका व्यापारी ये सोचेगा कि आपने वो कलम जमा नहीं किया। इसका असर एक और तरीके से यह होता है दोस्तों कि उसके बाद भले ही आप मना कर दें, मुकर जाएं, तो उसके बाद जब आप भी उसके बाद जब भी आप खरीदी करेंगे, हो सकता है आपका सामने वाला व्यापारी आपको कुछ एक्सेस आपको कुछ एक्स्ट्रा रेट में माल देने की कोशिश करे उस रकम की भरपाई के लिए, तो नुकसान इसमें आप ही का होगा। <coughs> ऐसे स्थिति में आप संभल जाइए और ये दो गलती ना करें अपने व्यवसाय में, जो आपको धोखा दे सकता है, आपके मेहनत की रकम को दोबारा पे करने के लिए मजबूर कर दे। दोस्तों, ये वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक कीजिए और ये वीडियो अपने दोस्तों को शेयर ज़रूर करें जो व्यवसाय से संबंधित है। Thank you दोस्तों।